स्वस्थ रहने के लिए इन 21 नियमों का पालन करें। पहला, फ्रिज में रखे ठंडे पानी को पीने से बचना चाहिए। यह न केवल गले के लिए हानिकारक होता है, बल्कि हमारे शरीर को भी नुकसान पहुंचाता है। दूसरा, कहीं भी बाहर से आने के बाद, बाहर की वस्तुओं को छूने के बाद, घर में रख खाना बनाने से पहले, खाना खाने से पहले हाथ को बहुत अच्छी तरह से धोना चाहिए। तीसरा, यदि घर में छोटे बच्चे और बूढ़े लोग हों तो स्वच्छता का अधिक ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि बच्चे और बूढ़े लोगों को बीमारी जल्दी हो जाती है। चौथा, घर में सफाई, झाड़ू, पोछा, झाला साफ इत्यादि करते समय करना चाहिए। कूलर में कूलर में या किसी भी गड्ढे में पानी अधिक समय तक नहीं भरा रहने देना चाहिए। इससे वहाँ पे मच्छर, कीड़े मकोड़े पनपनाते हैं, जो हमारे लिए हानिकारक होते हैं। अतः हमें सफाई का विशेष ख्याल रखना चाहिए। फर्श की सफाई फिनाइल आदि डाल के करनी चाहिए। टॉयलेट एवं बाथरूम में हमेशा साफ रखना चाहिए। यहाँ से इन्फेक्शन का खतरा अधिक होता है। छठवां, खाने में प्रोटीन भोजन, दूध, दही, सलाद, फल, अनाज, हरी सब्जी आदि का प्रयोग करना चाहिए। हमेशा सब्जियों को धो के प्रयोग में लाना चाहिए। सातवां, खाने को पकाने के लिए सोयाबीन तेल, सनफ्लावर आयल, मक्का या ऑलिव आयल को प्राथमिकता देनी चाहिए। आठवां, बहुत देर तक एक ही अवस्था में नहीं बैठा रहना चाहिए। नौवां, शरीर को विटामिन डी की आवश्यकता होती है, जिससे हड्डियाँ मजबूत रहती हैं। हमें सुबह की दो तीन घंटे धूप लेनी चाहिए। दसवां, सर्दियों में सूखे मेवे खाने चाहिए, परंतु कम मात्रा में। अखरोट का अच्छा स्रोत है, इसलिए अखरोट का सेवन करना भी लाभदायक होता है। ग्यारहवां, संतरे, अंगूर, नींबू एवं अमरूद में विटामिन सी की अच्छी मात्रा में पाई जाती है। इसका सेवन प्रतिदिन करना चाहिए। बारहवां, अपने भोजन को पोषक के भरपूर बनाए रखने के लिए उसमें प्रोटीन, विटामिन, कैल्शियम, आयरन, खनिज लवण की संतुलित मात्रा शामिल करनी चाहिए। तेरहवां, मानसिक एवं शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने के लिए हमें योगा करना चाहिए, सकारात्मक सोच रखनी चाहिए और अपने काम एवं जीवन में संतुलन बनाए कर बन बनाकर रखना चाहिए। चौदहवां।
हमेशा एक्टिव रहना चाहिए और मनोरंजन गतिविधियों में खुद को व्यस्त रखना चाहिए। पंद्रहवां, मानसिक एवं शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने के लिए हमें योगा करना चाहिए, सकारात्मक सोच करना चाहिए और अपने काम एवं जीवन में संतुष्ट बन के रहना चाहिए। सोलहवां, हमेशा एक्टिव रहना चाहिए और मनोरंजन गतिविधियों में खुद को व्यस्त रखना चाहिए। सत्रहवां, नशीले पदार्थों का इस्तेमाल या सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इससे हमारे शरीर के पार्ट्स डैमेज हो सकते हैं। इससे यकृत, फेफड़े इत्यादि खराब हो जाते हैं। अठारहवां, आपको ये संपर्क में रहना चाहिए और अपने मन के भावनाओं को विश्वसनीय व्यक्तियों के साथ साझा रखना चाहिए। उन्नीसवां, बड़े बुज़ुर्गों के साथ समय व्यतीत करना चाहिए। उनकी छोटी छोटी बातें बहुत ही ज्ञानपूर्व देती हैं। बीसवां, तांबे के बर्तन में पानी पीना चाहिए। तांबे में बैक्टीरियानाशक गुण होते हैं जो संक्रमण होने से बचाते हैं। यह पानी लीवर के लिए फ़ायदेमंद रहता है। इक्कीसवां, सोने से पहले इलेक्ट्रॉनिक को दूर रखना चाहिए क्योंकि ये हमारे दिमाग को नुकसान पहुंचाता है और सही में आराम नहीं दे रखने देता है। इससे इलेक्ट्रॉनिक वेबसाइट निकालते जो हमारे लिए खतरनाक होती है। यह मानसिक एवं शारीरिक को कमज़ोर रखती है। बाईसवां, भूख से अधिक खाना, बिना भूख के खाना एवं असमय खाना व्यवस्था के लिए हानिकारक होता है। चौबीसवां, कब्ज़ में पीड़ित लोगों को शाम के समय पपीते का सेवन ज़रूर करना चाहिए। फाइबर युक्त पदार्थों का सेवन करने के लिए कब्ज़ में राहत मिलती है। तेईसवां, दांतों को स्वस्थ एवं साफ रखने के लिए रात को सोने से पहले दांतों को साफ रखना चाहिए। इसके बाद एक गिलास पानी पी के ही सोना चाहिए। चौबीसवां, खाना खाने के समय अधिक पानी नहीं पीना चाहिए। बीच में एक बार ही पानी पीना चाहिए। यदि हो सके तो खाना खाने के आधे घंटे बाद पानी पिए। पच्चीसवां, प्रतिदिन योगा करना हमारे शरीर के लिए लाभदायक होता है। यह हमें गंभीर बीमारियों से भी बचा सकता है। छब्बीसवां, सुबह खाली पेट चाय नहीं पीना चाहिए, बल्कि चाय पीने से पूर्व खाली पेट गुनगुने पानी का सेवन करना फ़ायदेमंद होता है। सत्ताईसवां, दिन में एक व्यक्तित्व को लगभग पाँच से छः लीटर पानी का सेवन करना चाहिए।
अट्ठाईसवां, हम अपने शरीर में जल की प्राप्त मात्रा को पूर्ण करने के लिए फलों तथा सब्जियों का जूस का सेवन कर सकते हैं। उनतीसवां, हमें प्रतिदिन तीस से चालीस मिनट तक व्यायाम करना चाहिए। तीसवां, रात में जल्दी सोने से हमें सुबह जल्दी उठने में मदद मिलता है। यहाँ तक कि जल्दी सोने के बाद अगर हम सुबह जल्दी उठ भी जाते हैं, तब भी हमारी नींद पूरी हो जाती है। अभी हमारा सारा पॉइंट ख़त्म हो चुका है। फिर मैं आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में। आप मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहें और मुझे ऐसे ही कमेंट और लाइक देते रहें। धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।